गुड इवनिंग, प्रणाम सभी मित्रों को। कैसे हैं आप सब लोग? आज आप लोगों के साथ एक कविता शेयर करने के लिए अभी लाइव जुड़ रही हूँ। सब लोग आ जाएं, उसके बाद फिर मैं अपनी कविता शुरू करती हूँ। और हमारे एक बहुत ही होनहार, मेरे फेवरेट और बहुत ही रियलिस्टिक बिहार के एक अभिनेता थे। पिछले कोरोना में बहुत ही कंट्रोवर्शियल उनकी डेथ हुई थी, जिसके बारे में सीबीआई जांच भी कर रही थी, लेकिन कुछ पता नहीं चल पा रहा था कि किस वजह से उनकी डेथ हुई है। तो जोनी डिडवानिया जुड़े हमारे साथ। सुशांत सिंह राजपूत के बारे में मैं बात कर रही हूँ। बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से निकलकर नेपोटिज्म का सामना करते हुए उन्होंने बॉलीवुड में अपनी जगह बनाई और उन्हीं के लिए मैं ये कविता आप लोगों के बीच में रख रही हूँ, शेयर कर रही हूँ। अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो इस कविता को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ये सिर्फ एक कविता नहीं है, मतलब ये एक सत्य की आवाज़ भी है जिसको हम दबाना नहीं चाह रहे हैं। सुशांत सिंह की राजपूत की जो मौत का जो हुई है वो एक मिडिल क्लास व्यक्ति की मौत हुई है, एक सच्चे इंसान की मौत हुई है। वो सिर्फ एक अभिनेता नहीं थे, वो एक साइंटिस्ट भी थे, वो बहुत सारे स्पिरिचुअल आध्यात्मिक पुस्तकों को पढ़ते थे, तो एक बहुत ही आध्यात्मिक व्यक्ति भी थे। ज़रूरी नहीं है कि आध्यात्मिक व्यक्ति वही होता है जो गेरुआ रंग के वस्त्र पहनता है या माथे पर तिलक लगा के रखता है या तो रुद्राक्ष की माला पहन के रखता है या पर्टिकुलर कोई भी ड्रेस कोड या पर्टिकुलर कोई भी किसी भी तरह का उसने स्पिरिचुअल सिंबल या रिलीजियस सिंबल उसने धारण किया हुआ है तो वही व्यक्ति धार्मिक होता है, ऐसा नहीं है। स्पिरिचुअलिटी का मतलब है कि आप लाइफ के जो बेसिक्स हैं उनके प्रति आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो क्लियर है। संजीव बजाज जुड़े हैं हमारे साथ, प्रणाम माँ। धनराज विजय जुड़े हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका। कुछ मित्र और जुड़ जाएं, उसके बाद फिर मैं आज की अपनी जो मेरी रचना है जो सुशांत सिंह राजपूत के जीवन के ऊपर आधारित है और उनकी मृत्यु से भी जुड़ी हुई है, उस रचना को मैं आप लोगों के सामने रखूंगी। तो इस रचना को मैंने लिखा नहीं है। पहली बात तो मैं ये कहूँगी कि मैंने मैं बेशक मेरे माध्यम से ये उतरी है, पर कहीं ना कहीं अस्तित्व अपनी मर्जी से कोई संदेश है जो देना चाह रहा है कि कहीं पर भी जब ऐसे चीज़ें घटित हो रही होती हैं तो उसमें हमें अपना पक्ष भी लेना चाहिए। सत्य के खिलाफ जो भी साजिश हुई है उसको बाहर आने के लिए जो भी एक लड़ाई है, उस लड़ाई में शामिल होना चाहिए। और महाभारत में जैसे उन्होंने कहा था कृष्ण ने कि आप को कोई ना कोई पक्ष तो लेना ही पड़ेगा। या तो आप कौरवों के पक्ष में हो सकते हैं या फिर पांडवों के पक्ष में, लेकिन आप निष्पक्ष नहीं हो सकते। आपको कोई ना कोई पक्ष लेना ही होगा। तो इसी तरह से जहाँ पर भी जो भी चीज़ें गलत हो रही है, चाहे वो किसी भी इंडस्ट्री में हो रही हो तो उनके लिए आवाज़ उठाना समाज में हमारा दायित्व भी है और वो ज़रूरी भी है। तो जो मेरी कविता है, उसमें मैं बता रही हूँ कि जब ज़िंदा होते हैं तब हमारी इतनी अहमियत नहीं होती है, लेकिन जैसे ही हम कोई व्यक्ति मर जाता है तो उसके बाद उसकी वैल्यू कितनी बढ़ जाती है हमारे समाज में। मतलब किसी की वैल्यू बढ़ाने के लिए उसका मरना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे ही इस पंक, इन पंक्तियों से ये कविता शुरू होती है। ज़िंदगी हारते ही आँखों पर बिठा लेते हैं लोग। ज़िंदगी हारते ही आँखों पर बिठा लेते हैं लोग। जाने मौत के इतने दीवाने क्यों हैं लोग। जाने मौत के इतने दीवाने क्यों हैं लोग। ज़िंदा था तो मेरी तन्हाई से डरते थे सब। ज़िंदा था तो मेरी तन्हाई से डरते थे सब। सांसों की बंदिश क्या टूटी, दिलों में बसाने लगे लोग। सांसों की बंदिश क्या टूटी, दिलों में बसाने लगे लोग। खुलकर हाथ मिलाते थे, गले लगाते थे सब। खुलकर हाथ मिलाते थे, गले लगाते थे सब। झूठी मोहब्बत चेहरे पर आने नहीं देते। कितने होनहार हैं मेरे शहर के लोग। कितने होनहार हैं मेरे शहर के लोग। माँ की यादें थी जो मेरे सीने को गर्म रखती थी। वो अपनी माँ से काफ़ी ज़्यादा अटैच थे, जुड़े हुए थे सुशांत सिंह राजपूत। और यही एक पहचान भी है एक मर्द की, एक पुरुष की, कि वो अपने जीवन में अपनी माँ को, अपने जीवन में जो भी औरतें हैं उनको कितना सम्मान देते हैं। माँ की यादें थीं जो मेरे सीने को गर्म रखती थी। अब ठंडा हुआ है मेरा दिल तो जलसा निकाल रहे हैं लोग। अब ठंडा हुआ है मेरा दिल तो जलसा निकाल रहे हैं लोग। ज़िंदगी हारते ही आँखों पर बिठा लेते हैं लोग। कुछ उसको नाराज़गी थी, कुछ मुझको शिकायतें थी। कुछ उसको नाराज़गी थी, कुछ मुझको शिकायतें थी। मैं चुप हो गया अब तो आवाज़ उठा रहे हैं लोग। मैं चुप हो गया तो अब आवाज़ उठा रहे हैं लोग। ख्वाब तो चाँद तक थे मगर उनको काफ़ी ज़्यादा शौक़ था इन सारी चीज़ों का। एस्ट्रोनॉट जो बनना चाह रहे थे वो बच्चे और उन, उसके ऊपर उनकी काफ़ी रिसर्च भी चलती रहती थी। उनके घर में माइक्रोस्कोप वगैरह काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट थे जिससे वो चाँद तारों को देखते रहते थे।
ख्वाब तो ख्वाब तो चाँद तक थे मगर हाथों की लकीरों ने साथ ना दिया। आँखें बंद हुई हैं जब से मेरे ख्वाब गिनवा रहे हैं लोग। आँखें बंद हुई हैं जब से मेरे ख्वाब गिनवा रहे हैं लोग। ज़िंदगी हारते ही आँखों पर बिठा लेते हैं लोग। यूँ तो छुरे पीठ पर लगते रहे और मैं मुस्कुराता रहा। यूँ ते यूँ तो छुरे पीठ पर लगते रहे और मैं मुस्कुराता रहा। आज मेरे दर्द पर देखो मरहम लगा रहे हैं लोग।